नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Mayank Shekhar, selected candidate in Food Corporation of India batch 2020 और आप सभी दोस्तों का तहे दिल से हार्दिक स्वागत करता हूं आपके अपने ही चैनल selection mentor पर, जहां पर आप सभी के साथ हम FCI MT यानी मैनेजर के लिए इंटरव्यू की सीरीज़ लेकर आ रहे हैं और आज हमारा थर्ड वीडियो है। तो सबसे पहली बात कि मैंने हर एक लोगों के साथ क्लियर कर दिया है मिनिमम सपोर्ट प्राइस क्या होता है। दूसरी बात, मैंने ये भी क्लियर कर दिया है इंग्लिश और हिंदी का कोई इशू क्रिएट नहीं होता, केवल साउथ जोन में आपको इंग्लिश में इंटरव्यू देना पड़ेगा या उसकी रीजनल लैंग्वेज में, बाकी और हर एक जोन में हिंदी इंग्लिश में कोई प्रॉब्लम नहीं है। जिस लैंग्वेज में देने का मन है आराम से आप दे सकते हो, कोई प्रॉब्लम नहीं होता, ना ही कोई मार्क आपका कटेगा। हो गया। आज से मैं ये बताने वाला हूँ कि कैसे किसी बच्चे की, कैसे किसी कैंडिडेट की पर्सनल क्वालिफिकेशन उसको एक यूजफुल साबित करेगी फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया के लिए। ठीक है, जैसे यहाँ बहुत सारे कैडर हैं, technical cadre, movement cadre, account cadre, general cadre, depot cadre, junior engineer में सिविल, मैकेनिकल, इलेक्ट्रिकल कैडर। तो नॉर्मल सी बात है, जिन बच्चों का इस कैडर से रिलेटेड एसेंशियल क्वालिफिकेशंस होगा उन्होंने इसी कैडर में अप्लाई किया होगा और इसी कैडर से क्वालिफाई किए होंगे। बट जो हमारा डिपोट एंड जनरल कैडर है ये तो सभी के लिए ओपन है, इसमें तो कोई भी बच्चा अप्लाई कर सकता है। तो यहाँ कैसे कोई बच्चा बता सकता है कि एक इंजीनियर होने के नाते या एक कॉमर्स ग्रेजुएट होने के नाते या एक आर्ट्स ग्रेजुएट होने के नाते या फिर एक साइंस ग्रेजुएट होने के नाते वो फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया में अपना कंट्रीब्यूशन कर सकता है, वो यूजफुल साबित हो सकता है, उपयोगी साबित हो सकता है। तो आज मैं केवल इंजीनियरिंग वालों के लिए बताऊंगा, अगले आने वाले वीडियो में अलग अलग क्वालिफिकेशंस के लिए बताऊंगा, बट आज मैं सबसे पहले इंजीनियरिंग वालों के लिए बताऊंगा कि उनको कैसे बताना है कि वो डिपोट कैडर में या जनरल कैडर में अपना कंट्रीब्यूशन दे पाएंगे। सबसे पहली बात देखो, डिपोट कैडर एक कंप्लीट फील्ड जॉब है, बट जनरल कैडर एक कंप्लीट ऑफिस वाला जॉब है। यानी जितना भी ऑफिशियल वर्क है उसका ओवरऑल सुपरविजन कौन करता है? General cadre. But overall जो फील्ड जॉब है या गोडाउन का जो भी ओवरऑल सुपरविजन है, ओवरऑल वर्किंग ऑपरेशन जो भी है गोडाउन का, उसको कंट्रोल, उसको कौन सुपरवाइज करता है? Depot cadre. यही है दोनों कैडर में सबसे बड़ा फर्क। एंड इन दोनों कैडर में से किसी भी एक कैडर के साथ कोई भी डायरेक्ट एप्लीकेशन नहीं है इंजीनियरिंग वाले बच्चों का। बट हमें अपना पक्ष तो रखना है, कैसे रखेंगे कि एक इंजीनियर होने के नाते हम इन दोनों कैडर के लिए यूजफुल साबित हो सकते हैं। डिपोट कैडर का मेन काम क्या होता है? पीडीएस सप्लाई करना, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सप्लाई करना, यानी अलग अलग जगह पर देश के कोने कोने में अनाज को बांटना।
ठीक है, जैसे गोडाउन का बहुत सारा नाम आपने सुना होगा अभी तक, एक होता है एफ एस डी गोडाउन, एक होता है सी डब्ल्यू सी गोडाउन, एक होता है S W C godown. F S D क्या है? फूड स्टोरेज डिपोट, यानी एक तरह का गोडाउन जहां पे हम फूड की स्टोरिंग करते हैं, यानी मिली वो अनाज की। सी डब्ल्यू सी में भी वही होता है, एस डब्ल्यू सी में भी वही होता है, बट सी डब्ल्यू सी क्या है? सेंट्रल वेयर हाउसिंग का गोडाउन है। एस डब्ल्यू सी क्या है? स्टेट वेयर हाउसिंग कॉर्पोरेशन का गोडाउन है। और सी डब्ल्यू सी क्या है? सेंट्रल वेयर हाउसिंग कॉर्पोरेशन का गोडाउन है। तो इन सी डब्ल्यू सी और इन एस डब्ल्यू सी के गोडाउन को FCI हायर कर रखती है, बट इसका मेन गोडाउन क्या होता है? F S D godown, food storage depot. तो डिपोट का मेन काम क्या हुआ कि अनाज को स्टोर करवाना, उसको फिर प्रॉपरली मेंटेन करवाना, एंड फिर उसका पैकेजिंग करवाना, फिर उसका वेट मेजरमेंट करवाना, फिर उसको एक रैक में करके ट्रांसपोर्ट के लिए भेजना। एंड रैक क्या होता है वो मैं बाद में समझाऊंगा। मेन बात ये समझ लो, स्टोरेज करवाना अनाज का, उसको मेंटेन करवाना अनाज को, फिर उसका पैकेजिंग करवाना, फिर उसका वेट मेजरमेंट करवाना, फिर उसको ट्रांसपोर्ट के लिए भेजना। ठीक है, ये होता है डिपोट कैडर का काम, एक कंप्लीट फील्ड जॉब। और जनरल कैडर का काम क्या है? पूरा ऑफिशियल वर्क, कौन सा डॉक्यूमेंट किससे रिलेटेड है, कौन कौन सी नई पॉलिसी आई, किसका ट्रांसफ़र कहाँ करना है, नहीं करना है, कौन कौन सा नया लॉ बना, कौन कौन सा नया एक्ट बना FCI में, ठीक है, या recruitment नहीं आई है, ठीक है, उससे रिलेटेड जो भी ऑफिशियल वर्क है, ठीक है, जो भी, या रिटायरमेंट ही हो रहे हैं बहुत सारे एम्प्लॉयज़, तो वो नोटिस निकालना, ये सब कुछ करना, ये सब किसका काम है? ये सब जनरल कैडर का काम है, ठीक है। एंड इन दोनों में से कोई भी डायरेक्ट रिलेशन या एप्लीकेशन इंजीनियरिंग वालों का नहीं है। तो हमें क्या करना है कि सर एक इंजीनियर होने के नाते, अगर आपको डिपोट को लेके बोलना है तो एक इंजीनियर होने के नाते हमारे अंदर वो कैपेबिलिटी है कि हम प्रेशर झेल सकते हैं, बिकॉज डिपोट कैडर में जितना प्रेशर झेला जाता है भाई, उतना प्रेशर शायद ही किसी कैडर में होगा। तो डिपोट कैडर में बहुत ज़्यादा प्रेशर है, बहुत ज़्यादा फील्ड वर्क है। तो यस, एक इंजीनियर होने के नाते मेरे पास कैपेबिलिटी है कि मैं बहुत सारा फील्ड वर्क कर सकता हूँ, नो डाउट, मेरे पास हैबिट है, कैलकुलेटिव वर्क भी है बिकॉज वेट मेजरमेंट करना है, एनालिटिकल जॉब भी है, ठीक है, कि किस तरीके से हमें स्टोरिंग करवाना है ताकि सीड की जो क्वालिटी है, जो वो क्वालिटी कंट्रोल वाले जो कैडर होते हैं, टेक्निकल कैडर, उनके थ्रू इस तरह से मेंटेन करवाना है कि सीड की क्वालिटी डिटोरियोरेट ना करवाए, मतलब ना हो पाए। तो ये सब कुछ मेंटेन करना डिपोट कैडर का काम होता है, ओवरऑल गोडाउन का सुपरविजन। तो ये प्रेशर झेलने की हम इंजीनियर के पास कैपेबिलिटी है, ठीक है। तो इन इन कैपेबिलिटीज़ होने के नाते मैं समझता हूँ कि एक इंजीनियर होने के नाते मैं डिपोट कैडर में एक बहुत ही अच्छा मैनेजर साबित हो पाऊंगा, क्योंकि मेरे अंदर वर्कलोड झेलने की कैपेबिलिटी है, प्रेशर झेलने की कैपेबिलिटी है, कैलकुलेटिव वर्क है, फील्ड जॉब करने की कैपेबिलिटी है।
बट जनरल कैडर में बहुत सारे ऑफिशियल वर्क हो सकते हैं, बहुत सारे नई नई पॉलिसीज आ रही है, रिटायरमेंट्स आ रही है। तो कहने का मतलब है कि डॉक्यूमेंट्री वर्क करने का भी मेरे पास कैपेबिलिटी है। क्यों? क्योंकि मैंने लास्ट ईयर में प्रोजेक्ट किया है, मैंने खुद थीसिस लिखा है, मुझे पता है कि कैसे डॉक्यूमेंट्री वर्क को हैंडल किया जाता है। तो इसलिए एक इंजीनियर होने के नाते मैं जनरल कैडर के लिए भी काफ़ी यूजफुल साबित हो सकता हूँ और अपना कंट्रीब्यूशन प्रॉपरली दे सकता हूँ। हो गया, इतना ही बोलना है और कुछ भी नमक मिर्च लगा के नहीं बोलना है, क्योंकि जितना नमक मिर्च लगाओगे आप खुद फंसोगे। सो प्लीज़ इसको समझिए। Thank you so much for watching this video. Have a good day and bye.